जीवन में अगर दुखों का अंत हो जाए, परशानियों का अंत हो जाए, समस्य आए, धेरे धेरे समाप्त होने लगें, तो हमें खुशियां मिलने लगती है, बुरी आपते मिट जाए और पीशवर का आशिवाद मिल जाए, गरहों का सपोर्ट मिल जाए, तो खुशियां ब दोस्तों मैं स्वागत और अपने सभी प्रिय दश्कों का और उबीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत खुश परसन और आनंद में होंगे और इस वीडियो में हम बात करने वाले है राशी फल्की और उसके साथ साथ हम जानेंगे आपकी भाग्य को चमकाने के लिए कौन स स्टोन आपकी मलत कर सकता है और उस स्टोन की कीमत क्या होगी ताकि आप कम कीमत में अपनी किस्मत को चमका सकें तो आइए शुभारम्द करते हैं वीडियो का और बात करते हैं राशी फल्की राशी फल्ट अर 31 दिंवरी 2021 क्या कहते हैं आपके सितारे यह चानकाई ele चंद राशी और नाम राशी पर नाधारित होगी हम दो दिनों की बात करेंगे और दो दिनों में जानेंगे कि आपका भाग्य आपके सितारे आपके कितने साथ हैं, और क्या उपाई आपको करने चाहिए。 और आज आपका जिनम दिन है, शादिकी साल्गिरा है इन दो दिनों में, तो मेही तरफ से बहुत-बहुत कामना आए hai, ग्रहों की स्तितीग को समझा जाए इन दो दिनों में, तो मैं आपको बताऊं सूर्ज जो हैं शत्लू के घर पर हैं चद्रमा आपने स्वयम मित्र के घर पर हैं मंगल जो हैं स्वयम के घर पर हैं बुद्ध मित्र राशी में हैं गुरू गुरू जो हैं देव गुरू ब्रस्पती ग्रह पती के साथ तठस्त हैं लेकिन अस्त हैं औ और शनी जो हैं वो अस्त हैं स्वयम के घर पर राहू केतु स्वयम की उच्चराशी में हैं ये ग्रहों की विवस्था थी जो गोचरवे बन रही है और इसका क्या प्रभाव आपके जीवंतर होगा इन दो दिनों में अब हम बात करने वाले हैं आज मैं आपको आपकी परिशानियों का अंत बता रहा हूँ आपके दुखों का अंत बता रहा हूँ आपकी गुरी आक्तों का अंत बता रहा हूँ हर्मान जी एक ऐसे देवता हैं जो छण भर में शनी राहू केतु से मिलने वाले अशुप रभाव हो चाहे हो साड़े साती हो धईया हो या अशुप रभाव हो चाहे हो कालसर दोश हो चाहे हो कोई अन्य दोश हो उन सबसे मुक्ति दिलाते हैं तीन अशुप ग्रहों को कंट्रोल करते हैं शनी राहू केतु को और उनके द्वार मिलने वाले अशुप रभावों को समाप्त कर देते हैं और बुद्ध ग्रह एक ऐसा ग्रह है जो हमाई वेपार के लिए बुद्धी देता है जुबान अच्छी कराता है पढ़ाई पढ़ाई सबने के अध़र किसी को निकम्य पन की आध़र पर जाई किकसी को मानने पीटने की आद़र पर जाए तो वह था बेकार हो जाता है पढ़ा लिकां इंसान भी मूर्ख हो है या फिर अप्पे भूत प्रेत तंत्रबंत जालू टोना हो जाए बुरी नजर लग जाए या हमाई शरीर में कोई ऐसे रोग हो जाए कि हम चाहकर भी बिस्तव से उट नहीं पा रहे हैं या फिर हमारा पैसा जो है जो हमें पैसा बिजनस वेपार पढ़ाही में लगाना च हम परशानी में दबे जा रहे हैं करजों में दबे जा रहे हैं हम पर हर बुरी मार पढ़ रही है तो ऐसे में आप क्या करेंगे भगवान का नाम तो जपेंगे जपेंगे ऐसे में हर्मान जी को याद करेंगे तो हर्मान जी को जब आप याद करते हैं तो हर्मान जी की किर रही हैं यह है सूलिमानी हकी सुलिमानी हकी जिस जगें पर होता है जी सुछक्ति के हथ में खर्पर या गले में होता है उस यह जरीर में नहीं से शलें शरीर को अच्छा करता है नशे जुआ या अन्य जो मारपीट की आदत है जड़ाई जगड़े की जो आते हैं बुरी आते हैं उन सबसे आपको दूर करता है तो इन दोनों पत्थर का जो कॉंबिनेशन है जिस भी महिला पुरुष बच्चे के हाथ में होता है वो व्यक्ति जीवन में आवे बनना है तरक्की करना है और जीवन में सफल होना है और एक अच्छा सुंदर शरीर जो भगवाद ने दिया है उसमें अच्छा जीवन व्यक्तित करना है ना बिना रोग भी नहों पैसे की भी कमी नहों शिच्छा की कभी भी नहों और हमारे अंदर स्थित है और आपके का मंगा है। इसका code है यह आपके सामने pasta में लिख कर continue कर जिनकों भी डिखा भी बेने महिला पुरुष सभी लोग पहुता है। किone फैट्टेए यहे confess कि लोग है ! 2021 लिख कर भीजेंगे और यह आपको आपके घर नबिया जाएगा कोरियर के द्वारा और इसके साथ विनी विधान सब कुछ आपको दिया जाएगा तो ये दोनों चीजे यानि कि ये ब्रेसलेट और ये पत्थर लेने के लिए आपको L21 लिखना है और इसको दिये गए वाट्सेप नूमर पर भेज देना है साई जांकारी आपको मिल जाएग के दो दिनों के राशी भल की बात करते हैं मितुन राशी की आज आपके शरीर में आलस वाथकान हो सकती है लेकिन आपका आत्म निश्वास इतना तेज होगा इतना ऊपर होगा कि आप आलस को पीछे करते हुए अपने काम करेंगे आपकी मेहनत रंग लाएगी आपकी कटि मेहनर से आप बड़ी से बड़ी सफलता प्राप करेंगे जीवन साती के साथ रिष्टे बहतरी शांदार होंगे कुछ मामलों में आपको टिक कर काम करना पड़ेगा जल्दी जल्दी अपने काम से विच्रित मत होईएगा तभी बड़ी आप रिडाम मिलेगा जीवन साती के साथ आपके रिष्टे मदूर होंगे आपकी संतान के दोरा आपको शुप पड़ाम या शुप समचार मिलेंगे संतान की तरक्की होगी बच्चों का बन पड़ाय लिखाई में रहेगा इन दो दिनों में प्रसंता और खुश्यों का महौल रहेगा सभी छोटी बड़ी खुशिया आपको मिलती चली जाएंगी सभी के साथ बढ़िया तालमेल रहेगा परिवार वालों के साथ आज लाप का दिन है एक अच्छा दिन है बढ़िया तरीके से लाप कमाते हुए आप आगे बढ़ेंगे आज आपको जीवन साथी का सपोर्ट हर छोटी बड़ी बात में मिलेगा यानि कि आज आप लोग दुख सुख साजा करेंगे खुशियां साजा करेंगे आपके घर परिवार में सभी लोग एक दूसरे से बाचीत करेंगे अच्छे से कोई तकलीफ थी, कोई तनाव था तो उसको दूर करने की कोशिश करेंगे जमीन खरीदना, बेचना, किराये पर चड़ाना, घर वगएरा लाबदायक, सौधे रहेंगे बच्चे 31 तारीक को थोड़ी मौन मस्ती जादा करेंगे जिसकी वज़े से पढ़ाई लिखाई थोड़ी कम हो सकती है आप अपने पाचन तंत्र पर ध्यान दे, सेहत पर प्रिशेश ध्यान दे सफलता माहें फैला कर आपकर इंतिजार कर रही है आज के दोनों दूनों में आप अपने अधिकारों का सही प्रियोग करेंगे नौकरी हो, चाहे वैपार हो, चाहे धरीरी अधिकार कटनाई हों से आप गबराएंगे नहीं और आप अपना काम करते चले जाएंगे किसी भी प्रकार की लापरवाही करने की आशकता नहीं है जीवन साथी के साथ बढ़िए तरीके से आप आगे बढ़ेंगे आप किसी से कोई ऐसी बात ना करें जिससे बिवात की इस्तिती बने या लगाई जगरी की इस्तिती पैदा हो चुपचापकना काम करते जाईए सेहत को लेक अलापरवाही ना करें किसी से जूट नहीं बोलें किसी से फालतु की बात नहीं करें किसी को जूटा वादा ना करें और कुछ चीदों में संधर्ष के बाद आपको भेती सफलता भी मिल जाएगी और जो बच्ची कुची आपको सफलताएं हैं वो आपको ये सुलेवानी हर्की का बीड्स और मिलागाई पत्थर देगा यानि कि L21 और उसके साथ में फ्री मिल रहा है आपको एक स्टोन जो की इतना बड़ा है अब मैं आपको ये इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इसकी आपको जरूरत है हर्मान जी की किरपा आपको पानी है और जीवन में आगे बढ़ना है तो आप मैंसे जो भी लोग इसको लेना चाहते हैं L21 लिखकर वाटसेप करें इसको लेने के बाद मैं आपको यगीन दिराता हूँ आपको जीवन में कश्ट समाप्त हो जाएंगे इसके सास्वाथ मैं आपको ये भी कहना चाहूँगा कि आज हर्मान जी की पूजा करें जी भर के अर्मान जी को खुश करने की कोशिश करें और हर्मार जी का शिवाद प्राप्त करें ताकि आपके उपर शनी की धहिया का प्रफाव खत्म हो जाया और सूले मानी हकीक जिसके पास होता है शनी राहू के तो उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं वाटसअप करें और देखें फिर जीवन में कैसे रंग भर जाता है नमस्कार